Hello and welcome to the studio members. Tech Mahindra को आज के दिन हम trade कर रहे हैं। मॉर्निंग में हम इसके अंदर मॉर्निंग से ही एक शॉर्ट अपॉर्चुनिटी फाइंड करने की कोशिश कर रहे थे, because take Mahindra काफ़ी दिनों से एक रेजिस्टेंस फेस कर रहा है जिस पॉइंट पर है उस पॉइंट से। जैसे कि एक गैप डाउन हो जाने के बाद में फिफ्थ ऑफ जनवरी की कैंडल के बाद में प्राइस यहाँ से गैप डाउन हो गया था, बट जब हम फिफ्थ ऑफ जनवरी के लो को मार्क करते हैं तो प्राइस वहाँ से काफ़ी दिन से लगातार डाउन साइड की तरफ गिर रहा है। यहाँ पर देखिए, सबसे पहले ट्रेड बुक अपनी ओपन कर लेते हैं। सो पोजीशन इस वक्त हमारी चल रही है एंड चार सौ फोर सेवेंटी क्वान्टिटीज़ के साथ हम इसके अंदर अपनी एक पोजीशन को होल्ड किए हुए हैं एक हज़ार सात सौ पैंतीस रुपये तैंतीस पैसे पर। एंड जो प्रॉफिट इस वक्त का चल रहा है हमारा six thousand seven hundred thirty four rupees का प्रॉफिट हमारा चल रहा है। ओके, एंड अभी बात कर लेते हैं सीधे अपने charts के ऊपर कि charts में ऐसी क्या एनालिसिस है या किन कैंडल्स को लेकर के हम इसको शॉर्ट कर रहे हैं। देखिए, सबसे पहली चीज़ तो ये जो गैप अप और गैप डाउन का जो एरिया होता है ये अपने आप में एक सपोर्ट और फिर रेजिस्टेंस का काम करता है। फिफ्थ ऑफ जनवरी का जब हम लो मार्क कर लेते हैं तो फिफ्थ ऑफ जनवरी के लो के बाद से जो नेक्स्ट कैंडल बनी है वो हमारी सिक्स्थ ऑफ जनवरी की बनी, हम इसका हाई मार्क कर लेंगे। सिक्स्थ ऑफ जनवरी के बाद में देखिए प्राइस मेरा इलेवेंथ ऑफ जनवरी को अप साइड की तरफ गया था और इसने अपनी फिफ्थ ऑफ जनवरी की रेंज के अंदर जाकर के क्लोजिंग कर दी थी, मतलब वापस प्राइस मेरा फिफ्थ ऑफ जनवरी की रेंज के अंदर चला गया था। रेंज के अंदर चले जाने के बाद में हमें अब ज़रूरत थी एक रेजिस्टेंस फाइंड करने की, किस तरह से हम एक रेजिस्टेंस को डिफाइन करेंगे, कैसे हम एक रेजिस्टेंस फाइंड करेंगे। ये कुछ तरीके हैं, मेथड से, और भी कई सारे मेथड्स हैं जिनको क्लास वगैरह में डिस्कशन किया जाता है एंड कम समय में ज़्यादा अच्छी तरह से हम आपको समझाने की कोशिश करेंगे अपने इस वीडियो के माध्यम से। तो वीडियो अगर अच्छा लगता है, वीडियो से आप कुछ सीखते हो तो वीडियो को ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe कीजिएगा। इलेवेंथ ऑफ जनवरी को प्राइस मेरा अप साइड की तरफ गया, हम इलेवेंथ ऑफ जनवरी का हाई मार्क कर लेते हैं। उसके बाद में देखिए प्राइस अप साइड की तरफ क्लोजिंग कर देने के बाद में फिफ्थ ऑफ जनवरी के अप साइड की तरफ क्लोजिंग कर देने के बाद में इसने एक गैप अप दिखाया और गैप अप दिखा देने के बाद प्राइस मेरा वापस से अपनी इस वाली कैंडल की रेंज के अंदर आ गया। यहां पर समझ पा रहे हैं कुछ? प्राइस मेरा इलेवेंथ ऑफ जनवरी के अप साइड की तरफ गया, इसने एक गैप अप ओपनिंग दी। अब अगर प्राइस मेरा स्ट्रांग है तो ये अप साइड की तरफ निकल जाता है। वापस देखिए प्राइस मेरा प्रीवियस रेंज को ब्रेक करके उस रेंज के अंदर ही आकर के क्लोज कर देता है और जब से प्राइस ने इस गैप अप के बाद में डाउन साइड की तरफ ये डिप लगाई है, तब से प्राइस हमारा उसी लेवल से, उसी एक रेंज से रिजेक्ट हो रहा है। इस तरह से हमने देखा है कि इलेवेंथ ऑफ जनवरी की इस कैंडल को हम एज अ रेजिस्टेंस कंसीडर कर सकते हैं। Previous one two three four days से लगातार प्राइस हमारा 1745 की रेंज से ही रिजेक्ट हो रहा है, इसी एक रेंज से रिजेक्ट हो रहा है और आज भी टेकएम उसी एक रेंज से ही रिजेक्ट हुआ था। मॉर्निंग से हम इसके अंदर अपनी एक अपॉर्चुनिटी के लिए फाइंड कर रहे थे, एक अपॉर्चुनिटी फाइंड करने की कोशिश कर रहे थे। जब आप लोअर टाइम फ्रेम पर इसको देखेंगे देखिए लोअर टाइम फ्रेम्स पर हमें क्या नज़र आ रहा है कि प्राइस ने एग्जैक्ट अपने रेजिस्टेंस पॉइंट से ही उसी एक रेंज से हम लोअर टाइम फ्रेम पर भी अगर मार्क कर देते हैं, बिकॉज हायर टाइम फ्रेम पर हमने क्या किया कि एक अपनी रेंज डिफाइन की जहां से प्राइस के अंदर एक रिजेक्शन आ सकता है, जहां से प्राइस वगैरह रिजेक्ट हो सकता है। तो इस तरह की एक रेंज हमको समझ में आई कि जहां से प्राइस रिजेक्ट हो सकता है। प्राइस हमने वेट किया कि ये अपने रिजेक्शन पॉइंट तक जाए, अपने रेजिस्टेंस तक जाए, और उस रेजिस्टेंस से हमको वापस कंफर्मेशन चाहिए थे कि प्राइस को हम कहाँ से शॉर्ट कर सकते हैं। प्राइस अपने रेजिस्टेंस तक पहुंचा, हम यहीं से इसको शॉर्ट नहीं करेंगे, हम इसके अंदर कंफर्मेशंस लेंगे। तो कंफर्मेशंस के बाद में जो एरिया हमको समझ में आया वो कुछ कुछ ये वाला पॉइंट था जहाँ से हमने इसके अंदर अपनी एक एंट्री ली थी। ओके, सो एंट्री पॉइंट को एक बार फिर से हम मार्क करेंगे 1735.30 एंड कंट्रोल वी थ्री जीरो नहीं, हाँ थ्री जीरो। ओके, ये अपना एक एंट्री का पॉइंट बना था। यहाँ पर हमने एक एंट्री ली, एक एग्रेसिव एंट्री थी मेरी। एंड प्राइस जब अपने इन सपोर्ट्स को ब्रेक करने लगा, देखिए जैसे प्राइस हमारा इस सपोर्ट के नीचे ब्रेकआउट होने लगा, यहीं पर हमने अपनी हमने अपनी एक एंट्री ली थी। ओके, तो फाइनली जितनी भी हमारी क्वांटिटीज थी वो सारी की सारी एग्जीक्यूट हो गई। अदरवाइज इस तरह की कंडीशंस में पूरी क्वांटिटीज मिलना थोड़ा सा मुश्किल होता है। प्राइस जैसे ही अपने रेजिस्टेंस से टकराता है उसके बाद में देखिए इसके अंदर वॉल्यूम्स इंक्रीज होनी शुरू हो गई और प्राइस वहीं से नीचे की दिशा में गिर गया। रेजिस्टेंस को फाइंड करना या फिर सपोर्ट्स को फाइंड करना एक बहुत इंपॉर्टेंट वर्क होता है, जो कि टेक्निकल एनालिसिस में हमको इसका काफ़ी से काफ़ी ज़्यादा यूज़ करना चाहिए। और जब हम रेजिस्टेंस या फिर सपोर्ट पॉइंट्स फाइंड करने लग जाते हैं तो बहुत सारा काम या बहुत सारी मेहनत हमारी करने से बच जाती है, बहुत सारा काम हमारा ऑलरेडी हो चुका होता है। अब यहाँ पर ज़रूरत पड़ती है कि एंट्री की और फिर स्टॉप लॉसेस की। कोशिश करिए ज़्यादा से ज़्यादा टाइम एक्सपेंड करने की कोशिश करिए charts के ऊपर, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करिए। मार्केट को आप जितना समय दोगे मार्केट बदले में आपको उतना ही देती है। इसके अंदर जो स्टॉप लॉसेस हमने फाइंड किए थे, ये वाली रेंज 1741.45, ये रेंज मेरा स्टॉप लॉस था। एंट्रीज का एरिया ये है, इसको थोड़ा सा डार्क कर देते हैं। ओके, एंड टारगेट्स जो इसके अंदर हमको समझ में आ रहे थे कि काफ़ी दूर तक हम इसके अंदर अपने टारगेट्स बुक करने की कोशिश करते हैं, लगभग लगभग ये वाला पॉइंट, बट प्राइस उस रेंज तक नहीं पहुंचेगा बिकॉज ये वाली जो कैंडल हमारी बन रही है दो बजकर पचास मिनट की कैंडल है एंड टू फिफ्टी फाइव होने वाले हैं और इस कैंडल के कंप्लीट होने में just seven six five four three two one, perfect. ये कैंडल देखिए मेरी कंप्लीट हो गई। ओके, एंड अब 255 हो चुके हैं पूरी तरह से और अब हमारे पास सिर्फ और सिर्फ 10 मिनट का समय बचा है और प्राइस अपने प्रीवियस डे के, सेम डे के लो के पास में ट्रेड कर रहा है। अगर प्राइस इस रेंज के नीचे जाता है तो एक ही कैंडल हमें दिख सकती है इसके अंदर कि अच्छे मूवमेंट के साथ यहाँ पर प्राइस गिर सकता है, बट उम्मीद नहीं है क्योंकि प्राइस यहाँ से पूरी तरह से हमारा साइडवेज। ओके, सो वेट करते हैं इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट चल रहा है हमारा पोजीशन बुक में six thousand seven hundred rupees के आसपास का प्रॉफिट है और ये ऑर्डर बुक है, एक मिनट, फोर सेवेंटी क्वान्टिटीज़ के साथ हमने ये ट्रेड अपना एग्जीक्यूट किया था। Stop losses one seven four one point four five के स्टॉप लॉस है, one seven four one point four five entries मेरी वन सेवन थ्री फाइव पर हमने पुटअप की थी, बट यहाँ पर देखिए जो प्राइस हमको मिला है एंट्री का वो तीस पैसे ऊपर नीचे हुआ है। हो रहे हैं प्रॉफिट्स एंड इस वक्त सिक्स थाउजेंड नाइन हंड्रेड रुपीज़ के प्रॉफिट में हम seven thousand, okay seven thousand one hundred. And Telegram channel का लिंक मेरा डिस्क्रिप्शन में, आप ज्वाइन कर सकते हैं। मॉर्निंग में बहुत सारे stocks वहाँ पर हम देते हैं, बहुत सारी भी देते हैं और कभी-कभी एक या दो stocks ही देते हैं जिनको कि आप देख सकते हो, ऑब्जर्व कर सकते हो, trade कर सकते हो। आई थिंक अब हमें यहाँ पर अपने प्रॉफिट्स बुक कर लेने चाहिए बिकॉज सपोर्ट पॉइंट्स हैं और कंफर्मेशंस कुछ ठीक नहीं मिल रही हैं। तो यहाँ पर हम अपने प्रॉफिट्स बुक करते हैं, ऑर्डर बुक। ओके, तो यहाँ से अब हम लोग बाहर निकलते हैं। So square of N S C twenty one point one five order लग चुका है अपना। वन थ्री, सिर्फ तेरह क्वान्टिटीज़ का ऑर्डर यहाँ पर हमारा निकला है अपना। मार्केट देखिए बहुत ज़्यादा यहाँ पर, अब क्योंकि मार्केट क्लोजिंग का टाइम हो रहा है तो बहुत जल्दी जल्दी यहाँ पर जितने भी प्रॉफिट्स वगैरह हैं बुक होंगे, बाई या सेल जिसने भी किया है सभी लोग यहाँ से बाहर निकलने की कोशिश करेंगे। तो मॉर्निंग में जब मार्केट स्टार्ट होती है और शाम को जब मार्केट क्लोज होती है तो बहुत ज़्यादा वॉलेटिलिटी होती है। इसीलिए बोला जाता है कि दो बजे के बाद से कोई भी नया ट्रेड एग्जीक्यूट मत कीजिए। अभी देखिए हमें बाहर निकलना है, प्राइस एकदम से गैप जंप लगा दी इसने अप साइड की तरफ। अभी सारे ऑर्डर हमारे पेंडिंग पड़े हुए हैं, एक भी ऑर्डर, सिर्फ तेरह क्वान्टिटीज़ हमारी निकली थी। एंड ऑर्डर बुक देखते हैं, देखिए partly executed, copy, position book. अब यहाँ पर अगर हम निकलते हैं तो तो प्रॉफिट होगा, अदरवाइज़ loss नहीं होगा, बट यूँ कहें कि जो हमारी एनालिसिस होगी वो यहाँ पर गलत हो जाएगी, क्योंकि मेरे एनालिसिस के अकॉर्डिंग यहाँ पर प्राइस को एक बार आना चाहिए, ज़रूर आना चाहिए। तो one seven two one point one five, six thousand rupees, six thousand, six thousand, six thousand, six thousand, लीजिए फिर ऊपर चला गया। टाइम हो रहा है, ये समय होता है जब हमें अपनी हार्ट बीट को कंट्रोल करना पड़ता है। प्राइस को वापस से नीचे आना होगा अगर हमको हमारा प्राइस चाहिए तो। क्या वापस से प्राइस देखिए, मेरे सारे ऑर्डर कैंसिल हो चुके हैं। अब हम चाह कर भी यहाँ से बाहर नहीं निकल सकते। अब तो ब्रोकर के हाथ में है, जो प्राइस वो देगा हमें उसी रेंज पर निकलना होगा। थोड़े बहुत इंक्रीज, दो चार सौ रुपये का प्रॉफिट इंक्रीज हुआ है यहाँ पर। लीजिए सारे ऑर्डर निकल चुके हैं हमारे। ओके, सो फाइनली हम लोग यहाँ से अब बाहर हैं। एंड एक बार ऑर्डर बुक अपनी चेक कर लेते हैं, जितनी भी क्वांटिटीज़ थी देखिए सारी की सारी अपनी क्वांटिटीज़ निकल चुकी हैं। 457 क्वांटिटीज़ One seven two two point five five पर अपनी निकली है। One seven two two point जितनी भी क्वान्टिटीज थी सारी निकल चुकी हैं। एंड आज का जो अपना प्रॉफिट है सिक्स थाउजेंड रुपीज़ के लगभग हम प्रॉफिट में निकले हैं। कोई बहुत बड़ा प्रॉफिट नहीं है, बट मार्केट जब साइडवेज है, क्योंकि देखिए प्राइस एक रेजिस्टेंस तक गया है। जब हम किसी तरह की रेंज का वेट करते हैं ना, तो उसमें क्या होगा, प्राइस अगर आपकी रेंज तक पहुंचते पहुंचते कोई बहुत बड़ा अगर उसने मूव दिखा दिया, लाइक यहाँ पर देखिए 1.7% का मूव ऑलरेडी हो चुका है, एक्सपेक्टेड था। एक स्ट्रक्चर होता है मार्केट का, जब प्राइस हमारा ऐसे और इस तरह से जाता है, जब ये अपने सपोर्ट को ब्रेक करता है तो अच्छा मूव देखने को मिलता है यहाँ पर। और इस वाली रेंज पर ऑलरेडी एक रेजिस्टेंस था जो कि अभी हमने आपको टेकम में दिखाया। ओके, सो इस एनालिसिस के साथ और इसी एक्सपेक्टेशन के साथ कि डाउन साइड की तरफ मूव हमको मिलेंगे, बट देखिए प्राइस में बहुत बड़ा कोई मूव नहीं हुआ और साइडवेज रेंज ही रह गई। अब जब मार्केट साइडवेज होती तो आप उसमें कुछ नहीं कर सकते। ओके, सो ट्रेड अच्छा था। एंड ये जो लास्ट का मूव था, लास्ट की जो चार कैंडल्स थी, इसमें हार्ट बीट थोड़ी सी बढ़ी थी। <laughs> सो लास्ट टाइम होता क्या है कि ऑर्डर अगर नहीं निकलते हैं तो प्राइस में यहीं से एक बाउंस आ जाता है और अप साइड की तरफ प्राइस निकल जाता है, बहुत स्पीड से जाता है। फाइनली आज ऐसा नहीं हुआ एंड एक ठीक ठाक और एक डिसेंट सा प्रॉफिट लेकर के हम मार्केट से बाहर हुए हैं। ओके, सो आज का ये ट्रेडिंग सेशन हम लोग यहीं पर ख़त्म करते हैं। एंड जो मेथड्स अभी हमने आपको बताया, जो सिस्टम बताया है, मेथड नहीं कहेंगे हम, ये एक सिस्टम है जिस सिस्टम के अकॉर्डिंग हमें या तो किसी एक रेजिस्टेंस को ढूंढना होता है या फिर किसी एक सपोर्ट को ढूंढना होता है। प्राइस मेरा उस एक सपोर्ट पर आएगा, हमें वेट करना होगा कि प्राइस उस सपोर्ट पर आए और इस सपोर्ट से हम नेक्स्ट लेवल तक प्राइस को या ट्रेड को एग्जीक्यूट करें। Okay, so thank you, good bye and we will meet again.